कि अज़िए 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 कैसे हैं आप लोग उमीद करता हूँ अच्छे होंगे वीकेंड काफी अच्छा जा रहा होगा और इसी वीकेंड को सुपर संडे बनाने आ गए हैं आश्यरवासर आपके साथ जी हाँ समय हैं शाम के साथ बजे का तारीक है 19 अप्रेल 2020 लोगडाउन का जी हाँ जी हाँ लोग आवाज मेरी पहुंच रही है ओके लिसन यह जो लेक्शर हो रहा है यह विदाउट डिले है विदाउट डिले है तो बीच में एक आज जगा आपको लगता है बफरिंग होती हुई तो बफरिंग नहीं होगी परिशान बिल्कुल मत होईगा बिल्कुल लाइव है क्योंकि स्लाइटली आपको लगेगा कई बफर होता हुआ कई गोल गोल घूमता हुआ परिशान मत होईएगा बिल्कुल कनेक्शन नहीं डूटा है हमारे बीच में क्योंकि लाइव चल रहा है एक्जक्ली लाइव जो मैं कह रहा हूँ आपको सुनाई दे रहा है वहाँ पर विदा नहीं आएगा तो मैंने इसको बिल्कुल अल्ट्रा लो लिटेंसी कर दी है अल्ट्रा लो लिटेंसी मतलब विदाउट डिले इना हार्ली वन सेकंड डिले होगा मेरे और आपके बीच में आपको कोशन मैं दिखाऊंगा आपको दिख जाएगा स्क्रीन में तुरंत वहाँ है फरवरी के कोशन आ गए हैं आशे वासर के साथ क्योंकि हम बात कर रहे है करनेंट अफ्यस की बात मुझे करनेट इसका लाइफ टैस्ट जी हां शुरू करते हैं बिना देर किये बिना खराब किये समय तो पहले जान लीजिए क्या बात बतानी है मुझे बाद बाद में कर प्रयास करूँ इसके लिए क्या ये आपको पढ़ने में आ रहा है बताईए मुझे आ रहा है हमसे सब लोग फटापट चलेगा सर सबको पढ़ने में आ रहा है ये ठीक है ओके सर ठीक है ये सर वी आ रेडी ठीक है कोई नहीं दोस्तों लेट्स क्रैक एट ये सर पढ़ने में आ रहा है थोड़ा सा अपना पर या मैं आपको पहले हिंदी दिखाना पड़ेगा इस केसे मुझे आपको चले कोई बात नहीं ये भी हम कर सकते हैं कि हिंदी विश्चेश्टे करके आपके साथ मैं जा समय बच जाता हमारा लेकिन कोई बचाना नहीं है त तो समय खराब करना है तो आप थोड़ा से लाइटिंग का इशू रहता है दोस्तों तो काम करता हूं थोड़ा से लाइट और अब मेरा चाहरा डार को जाएगा बिलकुल अंधिर में दिखाई दूंगा आपको बिलको प्रशान नहीं होंगे लेकिन आपको स्क्रीन परश्टों तो कर मेरे ख्याल से पढ़ने में आपको आ जाएगा आराम से अब यह पढ़ने में आपको आ रहा है थोड़ा से और अदर कर सकते हम चाहें तो हमारे पार स्पेस उदर का है अभी जूम भी कर सकते हैं इसको चलिए पहला कोशन आपकी स्क्रीन पर फट फट फ इनिचीटिफ है दोसरा यह किसानों को अड्वाइज करने के लिए जिससे सरप्रस आधी मार्केट में आगिया बहुत ज्यादा सामाल आगया मार्केट में आपको मिलवातने हैं इसके आंसर से चलेंगे डिसकस करेंगे क्योंकि आप आश्रवासरी क्लास में है तो डिसकस होना जरूरी है इसको हम बंद कर सकते हैं हम आएंगे अपनी स्लाइट पर फिर आई यह मेरा रिमोट कहां गया यह रहा दोस्तों फटाफट शेयर कर देए लाइक कर दियो दोस्तों तो पहले आश्र आश्र दोस्तों आपकी स्क्रिन पर आचुका है पहले का आश्र है बी जी हाँ क्या है यह लांच आफ एम ऐड़ा बार देखेंगे आपके साथ काम की में गलत होगा हैं पहला वाला Industry où वसके नाम तुमी हो लैंदें या यह पर घ्रीन को लिए टॉब जानते हैं तेमाटो로 cat लो पियाज मंडी में अता है मंडी प्या सर्प्लस जाधा हो जाए का तो इसे किसानों को अच्छा मूल मिल पाए उनको जांकारी हो पाए कि आधिक क्या है नहीं है तो यह पोर्टल की मदद करता है दोस्तों चली अब आश्यवसरी क्लास में है तो ग्यान बठतर है नची ग्यान खजाना को लेती है आपके साथ थोड़ा संब्लोग यह पर मैं आपको दिखांगो इस पोर्टल में चलके पोर्टल में क्या है हमारे चले चलेंगे आपको दिखाता हूं पोर्टल के अंदर दोस्तों मैं आपको यहां पर इस पोर्टल की बात करता हूं पोर्टल में क्या है चलिए पोर्टल खोलके देखते हैं आपके साथ यह रहाब प पोटेटो टमाटो टैनी टॉप ऑपरेशन ग्रीन के दर बनाएए सोचेगा पिछले एक महीने में प्याज के दाम या पिछले एक महीने में प्याज के दाम लसे गाउ मंडी देश की वरद लार्जेस मंडी है प्यास की 1000 रुपी कोईंटल था कब 23 मार्च को 25 मार्च को 12-1500 पर कोईंटल पहुंचा फिर कम होते होते हैं आज कहा आ गया दोस्तों वो 1800-900 रुपे ब्याच चुका है जी हाँ दोस्तों लगाता है प्राइस कम हो रहा है प्याज का दाम गिर रहा है प्याज की दाम किसान को नहीं मिल रहे है क्या हो दोस्तों सब कुछ ठीक चल रहा है हमारे आपर ठीक चल रहा है सब कुछ टेकनिकल समस्या तो नहीं है ठीक है देखे टेस्ट में लूँगा बाके अपने आंसर में आपको दूँगा अपने अडवाइस भी दूँगा तो प्लीज देखते रही है आपर सुइंग हो रहा है सुबे से आजकल वीवर्शिप सुबे से हम देखने चलती रहती है वो हमारे काम का क्या दोस्तों हमारे काम का क्या देश की सबसे बड़ी प्याज मंडी पिपल गाउं सोलापूर महुअ ये गुजरात में हैं हुबली करनाटक में हैं ये देश की कुछ बड़ी पांच मंडिया है या दखेंगे ओनियन टेमाटो प्याज पिटोटा की बात करें इसका दाम भी देख सकते हैं आराम से आप लोग, इसका दाम बढ़ लाएं, आलूगा दाम बढ़ रहा है, आलूगा दाम लगाता है पफछले कुछ दुनों से, और उसके बाद आप चलें तो, टमाटर सेमस्थे नहीं है, टमाटर का दाम भी लग बख, इस तिर बना हुआ ह सब्सक्राइब करना है इन तीन फस्तों के दाम दिखाता है पोड़ेशन ग्रीन्स के अंतरगत क्लियर दोस्तों को यहाँ पर क्लियर है क्लियर है क्लियर है आंगे बढ़ेंगे आपके साथ गोशन नबर टू तो पहला आंसर मिल गया मुझे जैसका आंसर मिलकी क्या जो पिल्खुल पहुत हो यही है। वह यह है। हम है को दिन co babet को सुन लीजिए आराम से दिश्शाने वाला है यावर ठीक है चले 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 चलेرف कि दूसरा कोष्टर आप एकके स्क्रीन पर किस संगठन के दौरा इंसाइट लैंडर मिशन launch किया गया था आपके screen पर जब भी आप answer लेखे हैं लिख दीजगा दूसरे का A तीसरे का B, चौथे का A तुम्हें याद रहेगा कि आपने कौन से answer दिया है दूसरा बताईए दूसरा का answer बताईए फटाव मुझे इंसाइट लेंडर किसे ने launch किया इसकी जांकाई फिर में दूँगा आपको यहाँ पर इंसाइट लेंडर किसे ने जारी किया दोस्तों दूसरे का A, नासा, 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 नासा वाले जी सारे, कोई B वाला भी है कौन है ये B वाला अरे यार हिमांशू क्या कर रहा हो यार ऐसा नहीं चलेगा दूसरे का अंसर है A, दोस्तों A मतलब इंसाइट लेंडर मिशन लांच किया किसे ना दोस्तों नासा ने, आईए ज्यान वर्दाते हैं अपना ज्यान वर्दा के जानकारी लेते हैं तो दूसरे कान सुनिएगा इंसाइट मिशन का पूरा नाम क्या है आपके स्क्रीन पर इंटीरियर एक्स्पोरेशन यूजिंग सिस्मेज इन्वेस्टिगेशन ज्योड़सी और ट्रांसपोर्ट इंटीर आम दिखना है यहाँ पर लाम लिखा इंसाइट यह दोस्तों है क्या इंसाइट मिशन के तहट नासा ने एक यान भीजा मंगल पर वो लेंड के मंगल के सिस्था पर और वहाँ ड्रिल करके खुदाई कर रहा है जमीन के नीचे टेंपरेशर क्या है भुकम्पी तरेंगी क्या है सैस्मिक एक्टिविटीज कैसी होती है जियोडिसी वहाँ पर भुतरहतल में क्या है हीट कैसी है तरहतल के नीचे इनका अध्यान कर रहा है यानि यह रहा हमारा आप देख रहे हैं पर स्क्रीन पर यह है क्या दोस्तों वालों में आपको यह है इनसाइट लेंडर जो लेंड कर चुका है मंगल की लाल सतह के उपर और यहां से डिवाइज निकल के आप देख रहे हैं नीचे जा रहा है और वो स्टडी करेगा भुकम भी तरंगों का स्टडी करेगा वहां के तापमान का क्लियरा दोस्तों हमको यहाँ पर पहले एक दूसरे काउंसार हो गया ए इनसाइट लेंडर लेंड कर चुका है एक साल हो चुका है लेंड की यह उसे रिसर्च कर रहा है आज कर मदा पर यह मंगल की सतह के नीचे क्या है क्या वहाँ इंसान रहते हैं, क्या वहाँ एलियन रहते हैं, यह नहीं पता कर रहा है, वो पता कर रहा है कि भुकमपी तरंगे कैसी हैं, और टेंपरिचर कैसा, अच्छे बात आईए मज़े आप लोग, अगर आप समझ पाए हैं, यदि आप नीचे के जमीन के जान गए भु प्राइमरी, सेकंडरी और पार्शविक तरंगे, जी हां, तो अध्यन कर लेगा अगरे तरंगों का आप जान पाएंगे, मंगल किस से बनाएं, मंगल के अंदर क्या है, जी हां धोस्तों, यह आपका SPL, क्लियर है, सब को क्लियर है, फटा-फट चले दोस्तों, समय कम हैं, क कुछ मानों रादी लोग मुझे यहाँ पर बी बता रहे हैं चले ढूंटे आपके साथ इसका आंसर हमारे पास क्या है तीसरा दोस्तों, तीसरा सुन लीज़े इनसाइट की बात मैने कर दी, इनसाइट की बता दी मेना अन्दर आपको बाते हैं इनसाइट की बात हो गही है, आंगे बढ़ेंगे आपके साथ चौथा कोशन, चौथे कस्ष Randyера कर दोस्तों सी यान दोनों स्टेट्मेंट सहीं है यह सुन लीजे क्या हुआ है क्या हुआ है दोस्तों तुल यह है कि यारवार रास्टिये कि इंदर्समेलन 11th national क्वी के conference आईजिन किया गया नई दिली में आईसी एयार के दोणार आई आईजिन करा आई जाता क्या है यह क्विक के क्या है इसके बारे में चले बताएंगे थे लिए को कुशें आने वाला इस साल में आपको गारंटी से बोल रहा हूं क्रशी विग्यान के इंदर पर सबस्वास जरूर आएगा बहुत बढ़ा कामन किया है दोस्तों मज़ा आ रहा है कि नहीं आ रहा है टेस्स देने में मज़ा आ रहा है ना तो बता सुनते रहिए अगले 30-40 में आपको इतने अच्छे कोशन एक साथ इतने अच्छा कंटेंड कराने वाला हूं में बने देए मेरे साथ यहाँ पर क्रिशी विग्यान के अंद के सिंपल सी बात है कि आपके लोह में हने में के वी क्रिशीव अकरते क्या है आपके जिले में क्रशी जो हो रही है उसकी रीक्वार्मेंट्स के हैं उसके लिए कौन सी टेक्नोiza अच्छी है उसका सेसमेंट करना उसके डीड इन्वेंट भी करेगा आपके लिए वो तो के वी के दा बैक्बोन ऑफ इंडियन साइंस टैक इन दा फिल्ड ऑफ एक्रिकल्चर में कहूं अगर क्रशी में विज्ञान प्रावद्वी की रीड के हड़ी अपने आप में के वी के हमारे देश के हरजने में स्थापित हो चुक की चीजे के कब बनाए गए थे 1974 में नैशनल अगरी कल्चर सिस्टम के तहट इनको तैयार किया गया था हो गया दोस्तों बाते हैं फिर चालो हो गया आपका मजाग फिर चालो हो गया मजाग नहीं दोस्तों खुश रहिए आबाद रहिए सेफ रहिए सुरक्षित रहिए औ और घर में पढ़ती रही आशेलवासर के साथ जी यहां दोस्तों और खास बात यह जो केवी के बनते हैं इनको बनाने की 100% फंडिंग के इन सरकार देती है सेंट्रल गॉर्मेंट इसको देती है सरकार अब के वी के हो सकता है आपकी उनिवस्टी के साथ बन जाएं के वी के के वी के अलग बोड़ी को सकती है और सक केंपस कोलेज के अंदर हो एरिकल चुनिवस्टी के अंदर हो फटतार इसकाम साथ यह कंपस दोस्तों ग्रों के इंदर हो ऑर्पिस चुनिवस्टा प्र चिंता ना करें, बिल्कुल चिंता ना करें, कोई बॉफरिंग नहीं है, लाइफ टेली कास्ट की कुछ डिसर्वांटेज, उसमें से एक आप देख रहे हैं, गुम्रा को गुना गुमने दीजिए, उसको अपनी स्किन पर गुमने दीजिए, आप मेरे सम गुमियें यहाँ प डबल करने का आश्यों से फॉर्म्ला याद है किसी को, 6i प्लस काउ, याद है नहीं याद है, मैं बुल गया हूं, कोई बात नहीं दोस्तों, भूल गये हैं, तो सर आपको याद दिलाएंगे, याद दिलाएंगे सर क्या आपको यहाँ पर, सुन लीजी आराम से सुनीगे हम लोग यहाँ पर चर्चा करेंगे ब्लैक करेंगे 6i प्लसaley's काव यह क्या है किसानों के इंक्रम डबल करने का पुराना फॉरॉमला इस i मेरिगेशन है इसमें इन्वेस्मेंट है इसमें इनोवेशन है इसमें इंशोरेंस है इसमें इंवेस्टमेंट है और इंटरनेट भी है जी हाँ और इसमें छुपा हुआ है इंडस्ट्री जी हाँ दोस्तों इसी आई में छुपी है इंडस्ट्री यानि उद्योग क्रशी प्रसंसकरन खाद प्रसंसकरन फूर्ड प्रसंसिंग इंडस्ट्र संपदा का decode करते हैं संपदा क्या है किस वास संपदा हमारे पास क्या दोस्तों तो संपदा याद रखेगा संपदा का folder हमारा कहा है संपदा में याद रखेगा साथ component है आपको हिंदी की दिखातों English मिला कर तो एक साथ देख लेंगे हम लोग यहाँ पर समयना खराब करते हुए या आप देख रहे हैं संपदा की component दोस्तों सेवन कंपवनेंट अंडर संपदा स्क्रींशॉट ले लीजेगा याद कर लीजेगा बट्टू वर्ड याद कर लीजेगा कि संपदा में होता क्या है संपदा मतला food processing की scheme है उसमें क्या का component है क्या का काम होता है 7, super 7 याद रखेगा संपदा का super 7 component याद कर लीजेगा बिना घटके बिना सोचे इसको बसा लीजेगा अंदर तक घोटके पी लीजेगा PT का exam है ऐसे निकलेगा मेगा food park से लेकर यह सातों काम कर दे हैं हम लोग संपदा scheme है दोस्तों आंगे बढ़ेंगे दोस्तों आंगे बढ़ेंगे आपके साथ यह हुई संपदा तो आंसर क्या होगा इसका तीनों चीजे हैं वहाँ पर इसमें साथ में तीन पॉइंट दी है आपको आंसर में तो आंसर होना चीए डी उसका जी आंसर डी है सातों घटक पर योजना है लांच किया तक कब इसको 2016 से बीस की पांस साल की योजना है ये प्रिधान मंत्री किसान संपदा उजिना मंत्राले कौन सा वही पीछे देखा था आपने टॉप वाला फूड प्रोसेसिंग इंडस्टी जी हां यही मंत्राले प्यारा हमारा हनसर मेंनम का एफपी आई यही मंत्राले देखेगा किसानों के इंकम पड़ावल करने काम हो गई दोस्त बात यहां तक हो गया दोस्तों यहां पर मैं कोशन नहीं देख पाई यह कहना है जीनत का जीनत क्यों को यहां नहीं देख पाहिंगे आप तोबा इंडोनेशिया, जावास kilo, लिए दीया तोबा असान हो गए आपके लिए आपके लिए लगा यापके लिखा है ले assisted तो बता का दो और धोन पार अमार आप को इंड उनेशिय का सुमात्रा दीप इंडोनेशिया के सुमात्रा दीप में हैं इंडोनेशन के समातरा दीप में है दोस्तों टोबा वॉलकेनो टोबा वॉलकेनो माना गया था है 74,000 साल पहले फटाता ये और इससे दुनिया भर में अंधेरा हो गया तब हमारे भारत के सोन घाटी कहां पर सोन घाटी यूपी एंपी वाटर सोन घाटी नदी घाटी छेतर में रहने वाए लोग बज गए थे जी हाँ ये बात सामने आई है जब दुनिया से मानत तक खतम हो गई थी और नहीं इसका नम था टुबा टुबा के कारण तब बच गए थे घर में रहने वाले लोग यानी सोन घाटी में रहने वाले लोग याद पाएंगे दोस्तों हम लोग यहाँ पर EPFO में आएगा जी हाँ बिलकुल EPFO UPSC दिया करता है दोस्तों कोई भी कोशन UPSC जो पढ़ना है आप लोग वो काम आएगा आपको UPSC EPFO में भी कोई वफरिंग नहीं है थोड़ा गोला घूमताने दीजिए घूम रहा है घूमने दीजिए समय का चक्र है आगे बढ़ेंगे दोस्तों मजा आना चाहिए दोस्तों देखें मजा आना चाहिए टेस्स दे रहे हैं कुछ ग्यान मिले इंटेटेन भी करें अपने आपको कोशन का लोड भी ना हो तोबा इंसमात्रा यादखीगा तोबा फटा था कब 74,000 पहले और सोके गाजब भी फटा था तब सोचीगें आप मैगमा ना भी फिटाए चाहिए अप 2800 किलोमेटर इलाके में मैगमा भी फृट अथा लांर वूर्ट हे निकला और यह फैला हुआ 2800 किलोमेटर र लाके तक मैगमा भी फैल गया था आप कितना बड़ा विस्वोर्ट था अपने आप में ये आँगे चलेंगे हम लोग यहाँ पर चलिए कोई बात नहीं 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 को प्रदान करता है प्रवाइड रेंज ओफ्री सर्विसेज तो यूज़ इन दसी एरिया क्या मतला वे उस्तों उसका सिंबल समतला है एक संस्थान है इनकोईस नाम का संस्थान है जो मंत्राले में आता है और उनका कहना भी एक कई फ्री सेवाई देता है आपको अच्छा कौन सेवाई देता है चलिए आंसर बताइए मझे उसका सिक्स का सी आपने देखी लिया है तो आप बता देंगे दौन सही है आईए डिकोट करते हैं अपने कोशन को आज से कुछ नों कर खबर आई थी ए खबर की बात मैं नहीं ने के लिए ये तीन नई सेवाएं देगा मालूमें क्या करता है इंकोस सुन ली बहुत छोड़ा सबात इंक वागर हैँ ना समुद्र में जगा जगा चली खोलते हैं ख़जाना खोल लेट थे इसका नाम देखने प्रोड़ो नाम हिंदी में भारतिय राश्री महासागा सूशना सेवा केंद्र हैटक्वाटर है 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 धराबाद में मुश्किल नहीं होगा आपको इनकोईस बना है अधराबाद में मिनिस्ट्री कौन सी है देख लिए बीचे आपने और साइंस पर सेट्मेंट सही है दूसरा सेवाइं फ्री देता है तो लीजे करता क्या इंकोईस करता क्या दोस्तों में बड़ा इंट्रस्टिंग काम करता है यह कहांगे अरगो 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 फ्रेम आई थी वरसे कुछ साल पहले चलिए यह करता कहांना इनकोईस इसने न ऐसे जगा जगा अपने समधिर के अंदर आ ऐसे उपकन डाल रखे है तिख़रा है आपको इसे कहते है अरगोई और इसे कहते है अरगोई या मूर्स भी कहते है यह तैर रहे है पानी के अंदर और यह जुड़े होते हैं सैटलाइट से यहां का पानी का टेंपरिचर क्या है पानी में क्लोरोफिल कितना है पानी में सैलनेटी कितनी है लवनता कितनी है धाराओं की दिशा कितनी है हवाई किती देच चल रही है चकरवात आ रहा है क्या समुद्र के सतह पर सेटलाइट को देगा, एरोबर सेटलाइट मेरा, और सेटलाइट कहां देगा, इनकॉईस सेंटर को, जी हाँ, समुदरी सुना कहां पहुच गई, इनकॉईस के पास, इनकॉईस मैसेज में डालेगा आपको, आप फोल के बढ़ेंगे, अच्छा चकरवादी हवाएं चलने व रहा है इवन क्लोरोफिल है समुधर रुपय जहां मश्रियां पल सकती है मश्रियां हो सकती है शहवाल हो सकते हैं बताएगा मैसेज में जाओ मश्रिया पकड़ लो वहाँ जा कर यानि इनक्वाइश आपको कई तो बहुत सारे काम करता है यह, आजकल ना एक आगय है, बायो, अर्गो, फ्लोट्स भी आगय है इसमें टेक्टलोजी होती है इस से पाले में घुली कित्ती है, औक्षीर कित्ती घुली है, पानी में और्गमिटर कित्ने इतले घुले है पहुँच गई बात अब तक पहुँच गई बात अब तक ये चार दोस्तों तो आंसर क्या होगा इसका आंसर क्या होगा कोशन मिल गया हमको आंसर होगा इसका सी जी हां दोस्तों तीन नई सेवाइं शुरू किया इसने भी हाल में abis, swaos और swell search forecast system इन तेनको याद कर लीजिए फटा फट याद कर लीजिए इन 對नों को याद करना है आपको तीन आई सेवाइं देना शूरू किया इसने संफते महीं फर्वरी महिने में abis, sas और swell search forecast system क्या होता है यह क्या होता है दोस्तों किया लिएंगे क्या होता है क्या हूत क्या है लुक्त कोशन और सब्सक्राइब इरुप्शन हैंगे इस ब्लूम होट गुंकॉटपと思います क्या कि चार संबवब पाचान की रूप में पापे जल मानार्गी खाली गोपाल पुरकर 30 एजल क्या होता है एलगी होट सपोर जानते हैं तो सटों ऐलगी ब्लूम जो कोस्टर लाइन होती है 30 एलाके वहां पर एक एक बहुत बड़े स्केल पे शेवाल एल्गी पनफ जाती है एल्गी ब्लूम हो जाता है जिससे वाँका पानी खराब हो जाता है पानी में आक्सेल की मत्रा खतम हो जाती है जो कोस्टर लाइफ है जो जीवन है मचलिया है वो मर जाती है वहां मच्टिया नहीं रह पाती है तो पॉलिशन एक प्रकार का ये और कहां कहां है ये पहचान की गई है कहां कहां इन चारो ही जोन में दोस्तों चारो ही अलाके हैं इसके आंसर में इसका आंसर होगा D दोस्तों आपका इसका आंसर होगा D गोपालपुर का 30 जल्भी इसकी काटिगरी में है इसका अंसर रोगाडी दोस्तों खास बात बताओं क्या है आपको सुन लीजिए यहाँ पर यहाँ पर जोड़ता है हमारा आंसर पिछले कोशन से हमारा आंसर था दोस्तों कहां गया वो अराम सुनिएगा आराम सुनिएगा इनकोईस ने तीन सेवा दाना शूरू किया है उसमें एक शेवा है अलगी ब्लूम इंफरमिशन सर्विस सिस्टम यही है अबी आईएस जो जानकरी देगा आपको अलगी ब्लूम के बारे में जी हाँ दोस्तों, एल्गी ब्लूम के बारे में, शेवाल के प्रिस्फुटन के बारे में, कौन जन्गई देगा आपको आपको ये ABIS नाम का फ्री प्रनाली, जन्गई देगी आपको, कि वहाँ पर पनप रही हैं, ये नहीं, वहाँ खतरे कौन कौन से हैं, तो याद है यहाँ पर algae response हो सकता है algae response हो सकता है incois की abis system थोड़ा याद खेंगे abis का main काम क्या है कहां का algae पनप रही है इसकी जानकारी हम आपको दे पाएं clear दोस्तों 7D हो गया 7D हो गया बहुत बड़े है सिद्धिकी सहाब बहुत बड़े चलने दीजिए इस परकार से और message करते रही है प्यार भरे message चलने चाहिए आपके अगला question दो आएंगे दोस्तों अगला question आठ नमबर question आठ नमबर question अच्छा है रताइए मजा रहा है के नहीं सबसे पहला काम मजा रहा है knowledge मिल रही है पहला काम ग्यान मिलना चाहिए मजा आना चाहिए और सीखना चाहिए कुछ ना कुछ हमने आ रही दोस्तों ओके बहुत बड़े हैं सबका ठीक चल रहा है मजा रहा है सबको मजा रहा है और सीख भी रहे हैं बहुत बड़े दोस्तों ये डबल काम रेट तो टूइन वन वाला काम हो गया अपना ख़क्त आपको याद होगा दो हजार बीस इडी दीन क्या है कि सब्सक्राइब क्या हुआब प्रत्वी हमारी यह है चंद्रमा हमारा और हमारे चारो और ना आजकर एक नया पिंडे चक्कर लगा रहा था चोटा सा बहुत चोटा सा एक पत्थर एक चट्टान के आकार का सोचिएगा मतलब उसका डायमीटर था लगबग 6 फीट के आसपास 6-7 फीट के डायमीटर व्यास था उसका बस घूम रहा था प्रत्वी के चारों और हमें लगा हमें सैट्राइट मिल गया नया हमें लगा नैच्ट्रल चंद्रमा के लावे एक और उगर है मिल गया हमको लेकिन ऐसा नहीं था वो आया गुम के निकल लिया वो क्या था एक एस् कोविट नैंटीन नया वायरस सीडी तीन कोड़ी नहीं यह सीडी तीन है या एक एस्ट्राइट था एक शुद्र ग्रह था जो कुछ समय रहा हमारे चारों और निकल लिया प्रत्वी के लोग काम के नहीं है निकल लिया अगली मंजिल की और यह था आपका आस्थाई चंद आप दिया आंगे बढ़े दोस्तों लोग आँगे चलेंगे अगले कोशन पर आएंगे आपके साथ कोशन नमबर जो भी है आपका कोशन नमबर है आपका 9 9 नमबर 30 मीटर टेलेस्कोप इंग्लिश पढ़ लिजे 30 मीटर टेलेस्कोप के बारे विचार कीजिए पहला यह च बारा सो गुना अधिक बहतर रिजलूशन देगा क्या जानकारी हमारे पास है बताएए 9 का अंसर 9 का अंसर ABCD ABCD 9 का चले 9 का CCC बता रहे हैं लोग चले चेक कर लेते हैं आपके दोमा सही पहला गला तेरो सही देख लेते हैं एक बार हमारे पास जानकारी शुपी है हमारी PBD के अंदर 9 का कोशन दोस्तों 9 कोंबर कोशन 9 नमबर कोशन कहा टक गया यह रहा दोस्तों ओके है क्या वैली बाद तो यह है आपके स्क्रीन पर टी एमटी 30 मीटर टेलिसकोप यह जो यहां पर लैंस लगाएं दोस्तों इसका व्यास थर्टी मीटर तीस मीटर व्यास दुनिया का लाज़ेस टेलिसकोप है यह बना नहीं अभी दो यह काल्पनिक चित्र है ठीक है अभी दो यह खबर आई दी को जोनों पहले इसको बनाए जाने का शुरू करना था उनको कहां पर अमेरिका के हवाई दीप पर वहां के लोग प्रोटेस्ट करने आगे स्वालकों पर नहीं बने गा यह नहीं बनना चीए यह तो याद लखेगा यह बना नहीं अपता यसी क 1990 में हबल भेजाता है 1990 में अमेरिका की नासा एजनसी ने अंतरिक्ष में वो स्पेस का स्टडी कर रहा है फोटो किसके देजता है नीचे हमको यहाँ पर फोटो किसके बेज़ रहा है नीचे हमको 20-30 सालों से हबल स्पेस चैलिसकोप हबल से भी 12 गोना अच्छा फोटो क्लियर है यहां पर यह ठीक है अब कितने लोग मिलके लगा रहे हैं बड़ी बात वो है दोस्तों तो कितने लोग मिलके लगा रहे हैं इसमें कितने देश हैं पांस देश हैं दोस्तों कनाड़ा है अमेरिका है चीन है भारत है और जापान है यह यह पांस तो देश हैं इसक सब्सक्राइब 5 देश के अंदर है दोस्तों तो इसका आंसर हो जाएगा विचार करना है कथन सही कलत पूछा है क्या पूछा है सत्य पूछा है तो पहला गलत है ठीक है 1200 गुना क्या बारा गुना क्या देखा पीछे आपने बारा गुना तो पीपीटी तो पीपीटी मारा है कितना था दुस्तों बारा टाइमस शार पढना नोट बारा गुना नहीं है तो ये भी गलत है पहला भी गलत है इसका का अंसर होगा डी नान आफ देश इंक्लूडिं इंडिया Subscribe 5 रहा council देश और पर देखिए लेकिन दोनों गलत स्टेटमेंट है कि उइंडिया को मिला कर 5देश हैं और 12 गुना है ना की 12 सोगना है ठीक है दोस्तों और यहा पर नाइंत करड़ी दोनौ आनसर गलत है अपने नौना and program for administrator. जी हाँ, जो प्रसाशक हैं, जो अधिकारी हैं, उनको भी training देंगे अब तो हम, उनको भी training देंगे दोस्तों, और training के विचार कीजिए कहतन पारिक्टम पर, तो कुछ पढ़ लेते हैं फटभाब लोग यहां से ने तो कहा पहुंचेंगे हम लोग इसके बाद अपको लेकर अपनी और प्रॉटेल का जॉयंट प्रोजेक्ट है Education Leadership Development Program किसने लाँच किया है UK IERE UK UK India ERI जी हां दोस्तों UK और इंडिया का ज्ट प्रोजेक्ट है क्या नाम इसका नाम देख लेते हैं कि आपके साथ प्रगते हैं लोग आपर क्या है दोस्तों भारत के सिक्षा मंत्रा ले या नहीं है चार्डी मंत्रा ले और बिटेन ने मिलके लॉंच किया UK इंडिया एजुकेशन रिसर्च इनिशेटिव UKERI ठीक है दोस्तों जिसके अंदर चलाए गया कारेक्टरम पर नाम है ये नाम बड़ा सा नाम और ये करेगा क्या ये भारत में जो प्रिसाशनिक अधिकारी है जो प् स्विक आंसर क्या होगा है दोस्तों सी 10 का सी 10 का सी 10 का सी आंगे बढ़ेंगे और आपको मज़ा रहा है बफरिंग नहीं हो रही है बफरिंग नहीं हो रही है दोस्तों बफरिंग नहीं हो रही है घुमने दीजिए गोला घुम रहा है उसको वो गोला वो समय है बता रहा है कि जिनाब समय चल रहा है टेस्ट चल रहा है समय है वो समय देख रहा है महावारथ बाला दोस्तों आँगे बलेंगे आपके साथ आँगे बलेंगे हम लोग देखिए दस कोशन की हम लोगों ने मैं मिशह बोलता हूँ जब भी टेस्ट करें आप तो दस कोश्चन से 20-30 निकाल के लाएं तब तो काम का होता है वो टेस्ट अधावाई टेस्ट बहुत होते हैं हमारे काम का कब है जब उन 10 कोश्चन से आपको 20-30 और मिल जाए तो मज़ा आए काम करने में दोस्तों तो मज़ा आए का कराय था दूसरी क्लास क्याबिनेट फैस्ट लोगी कि मैंने कराई ती आपको पहली क्लास क्याबिनेट की जो थी इसे पाम में चोट लगी थी मेरे वो याद होगा आपको उसका मैं दूबा जब कराय था अगली बार तब कराय था इस मिशन को मैंने आपको क्या प्रवरी म इखने इंट्टा है इसके किया क्या एंडी बढ़ना तकनीक वस्तिक आ एंडी बढ़हना दूसरा बजार का का विकास प्रिहां ईखने आप तक क्व प्रिया निर्यात को बढ़हा देना। प्रमोशन करना और चौता है Skill Development, Kaushal विकास करना इस फिल्ड में, तो चार Component है Answer ढून लीजी, आपका Answer है क्या नहीं Match कर रहा है क्या नहीं कर रहा है दोस्तों तो Match करेगा तो Answer होगा R&D है, Innovation है Market Development है, Export Promotion है पर चुन जो नहीं है इसके अंदर कौन सा नहीं है दोस्तों इसके अंदर एक नहीं है हमारे पास वो है export promotion है market है skill की बात नहीं कि इन्योंने कोई बात नहीं चार होते तो चार होता बीदर D है answer D होगा 11 का D दोस्तों 11 का D आएंगे बारा नूमर कोशन बारा कोशन फरिवरी महिने में हुआ था दोस्तों वालों में क्या गुजरात में हुआ था गुजरात की गांधी निगर में हुआ था वालों में एक समिट एक ग्लोबल समिट CMS का Conference of Parties कई बार पढ़ा है मैंने आपको कई बार पढ़ा है स्पेशल भी लिया था मैंने उस पर CMS हुआ था, Conference हुआ था, COP हुआ था COP 13 हुआ था CMS का, याद होगा होना चाहिए याद, उसका पूछा है मैंने संकेच चिन क्या था दोस्तों, उसका जो Voorीτο जारी की थी, वो क्या थी, यहाद है किसी को, उसमें एक, तो हमारा Mask觉 था, उसका नाम, Mask觉 नाम मौनने क्या था आपको, किसी पक्शी के नाम पर था, जी हाँ, किस पक्शी के नाम पर था बताएंगे मुझे आप लोग किस जी भी जी हां ग्रेट इंडियन बो स्टार्ट चली अब ढूंडते हैं आपका चाथ आंसर क्या है इसका तो सवाल पूछा गया है COP के प्रतीक चिन्ड में दक्षिन भारत के पारंपर एक रंगोली करने की जो परंपर होती कोलम रंगोली करने की प्रंपर होती कोलम वह पर उसका प्रयोग करते हुए भारत के जीवों को दिखाया गया निरंगोली बनाई गई है चिन्ड में और भात के जीव बनाए गए हैं उसके अंदर च्छा और दूसरा हर तीन साल में होता है मनीला में हुआ था एंडिया गांधी नंगर में हुआ यार भ्रसे पर उलिए कोप और 2 दूसरी बात जो चिन्ड PPD यरही देखते हां आपके साथ यह था इसका चिन किया तो मैसे स्क्रीन पर यहा Screen वेल दिख रही है एक हमको कच्छु आपके आउटर लाइन में ठीक है दोस्तों एक बार पढ़ लेते हैं तो तो आमूर फालकर बनाये गया, बास, मरीम टैल बनाये गया, इसमें दिखाई गई आपके प्रिवासी यहांपर, फिल बनाय गय ते ने लुज़ग है जानते हैं हम लोग यहांपर. तो चरचा डिल में हो चुकी है CMS पर भारत ने दो जीवों को शामिल कराया है मालूम है इस बार बताइए एक कौन बताएगा मुझे भारत ने इस बार के जो गांधी नगर गोशना पर जारी हुआ उसमें भारत की तरफ से दो जीवों को या तीन गभारत ने जीवों को शामिल कियागा मुझे आप बताएगे आपके साथ एक खुर्णों देखेंगे हम लोग यहाँप समय कितना हुआ है अभी तो बहुत समय है तेरा नमबर कोश्चन आपके स्क्रीन पर ब्लू.network पर विचार कीजिए ट्रम साहब आये थे ब्लू.network लाए थे ट्रम साहब आये थे नमस्ते इंडिया कहने के लिए आये थे ट्रम साहब हमारे गुजरात गए थे पर अंगरा फोटो की चाने का या ताजमेल के सामने और भी एक दो काम किये उन्होंने उसी में उन्होंने भात को प्रसंद ने किया आई है भारत जॉइन करें हमारे साथ ब्लू.network पढ़ाए ब्लू.network दोस्तों लोगों नहीं आपर अब रुख रहने लगा है वीडियो हमारा कौन कह रहा है दोस्तों क्या चीन गया शिलंका में उसने का जनाब हमन टोटा बंदरगा है आपका बड़ा खराब बंदरगा है मैं इसको बना कर देंगे नया जिससे आपकी इंकम रातो रात बल जाएगी शिलंका ने का चा कितनी कीमत चीन ने का जनाब बनाने की लागा सो अरब डॉलर आपको कमाई हो गया शिलंका को बनाके आप चीन कहता है भाईया पैसा आप इसकरो मेरा शिलंका पैसा है नहीं मेरे पास बंदरगा ही देदो तुम मुझे यह तो चीन का जो ओभी वार का जो कॉंसेप्ट है यह जो कॉनलाइशन वो कर रहा है उसके खिलाफ एक एक अमेरिका ने कंपनियां एसेस करती है प्रोजेक्ट की लागत क्या है और क्या फाइदे नुकसान हो सकते हैं यानि कि एक आप जाके देख सकते हैं उनलाइन पोर्टल पर कि जनाब अगर हमबन टोटा मंदरगा बनेगा तो कितना फाइदा होगा रियल फोर कास्टिं करते हैं हम लोग ब मुलयांकन करना मैंने समझाया था दोस्तों आपको ये ये क्या अंसर होगा पहला सही है पहला सही है दूसरा इसका वरोध हो रहा है नहीं भारत का अंसर सही है राहूल का भी सही है 13 का A यानि 13 का A दोस्तों एक बाद ट्रॉस चेक कर लेते हैं आपके साथ 13 का अंसर होगा हमारे पास 13 का A दोना स्टेट्मेंट सही है दुनिया को जीतना लडाई है Cold War के एक परकार से यह इसका नाम है Blue Dot Network अमेरिका लड़ रहा है चीन के O.B.O.R. से याद होना चाहिए दोस्तों पूरी कहानी सुनाई दी मैं आपको इसके बारे में कोई वफरिंग नहीं कोई समस्या नहीं प्यार चल रहा है सिस्टम चलने दीज़े दोस्तों क्लियर है सारी बाते रिवाइस कर रहा हूँ मैं आप सुन लीजिए सारी कहानी बात हुई है फर्वड़ी में आपसे Blue Dot Network आंगे बढ़ेंगे दोस्तों आपके साथ, आंगे चलेंगे हम लोग, अगले कोशन पर, कोशन पर चऊदा, डेटा लोकलाइजेशन, पर विचार किजिए, पहला, भारत औ चीन डेटा लोकलाइजेशन के विरोध में हैं, अच्छा, भारत विरोध कर रहा है, फिर कानून का बात में कर रहा था आप से किसी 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 हम दोग चाचा कर रहे थे मैं बताया था Google अपना regional office खोल रहा है मुंबई के बाद दिल्ली में जी हां Google सर्व बना रहा है अपना Amazon बना चुका है हिदराबाद में यानि हम सपोर्ट करते हैं डेटा लोकलाइशन का विरोध नहीं करते हैं यहां दोस्तों तो पहला तो पक्की बाद है गलत है मेरी तरफ से गलत है और दूसरा पढ़ते हैं आपके साथ देटा स्थानी करण की संकल्पमा वैश्वी करण की संकल्पमे विप्रीथ है और सरक्शन बाद को बढ़ावा देती है बैया तुम्हें ना डेटा देश के बादी लेके जाओगे आशिरवात का डेटा देश के अंदर रहेगा यह कहती है सरकार तो क्या हुआ यह यह भी होना चाहिए फ्लो आप डेटा रोगलाइस करेंगे डेटा को रोक रहे हैं यह एंटी ग्लोबलाइशन है यह शौट अफ प्रोटेक्शनिजम है यह एक प्रकार का सरक्शन बाद है यह कहना अमेरिका का पस्चिमी देशों का तो आंसर क्या होगा दोस्तों बताएंगे मज़े इसका कौन सा सत्य है पहला गलत दूसरा सही चौधा का भी जी हाँ चौधा का भी पैचांग गए हैं आप लोग अच्छा एक में डुकते हैं एक में डुकते हैं भारत ने डेटा ग्लोबलाइशन करने के लिए क्लिए क्या कदम उठाए हैं सिंपल लास्ट ये दो क बताईए मज़े आप भारत ने डेटा ग्लोबलाइशन सम्बंदेथ क्या कारे किये हैं बता दीजिए पहला काम क्या किया दोस्तों आर बी आइने कदम उठाया है और आर बी ने कहा है कि जितने भी पेमेंट कमपनियां हैं जितने भी बैंक हैं उनको देश क्विदेशी ब बिल ला रही है on the recommendation of Justice श्री कृष्णा करमेटी रिपोर्ट Justice श्री कृष्णा करमेटी रिपोर्ट के बाद देश में data protection बिल लाया जा रहा है जहां data relation किया सकता है तो Justice श्री कृष्णा रिपोर्ट यूपेश सी पूच चुका है कई बार पूसता रहेगा Justice B. श्रीक्रशना जी हां दोस्तों याद हकीकन का नाव इनकी रिपोर्ट के अधार पर सरकान एक बिल तयार किया, बिल पास हुआ नहीं है बॉजल दी पास हो जाएगा जनरेटर प्रोटेक्शन बिल भारत का डेटर प्रोटेक्शन बिल की बात यहां पर चंदन किखार रहे हैं आपको session अच्छा लग रहा है चंदन अच्छा लग रहा है तो बने रही है मेरे साथ, नहीं लग रहा है तो जाकर सोगाईए अराम से, कोई जबशती नहीं कोई हंगामा नहीं, टेस्ट होता है ऐसे ही दोस्तों और आशेवा सकेटेस तो ऐसे ही होते हैं जहां ग्यान की गंगा बहती रहनी चाहिए ग्यान की गंगा इस कलास से निकल कर आपको बंगाली खाड़ी तक पहुंचनी चाहिए आपके घर तक, आपके दिल तक, आपके दिमाग तक पहुंचनी चाहिए फ्री हो के बात करें दोस्तों हम लोग यहाँ पर चलिए आँगे बढ़ेंगे दोस्तों आपके साथ आँगे चलेंगे हमारे पास समय है एक आथ कॉशन होकर सकते हैं तो अंसर क्या हो जागा दोस्तों चौक Hamm Ar brakes चौकान सर हो जागा दोस्तों स्टेट्मेंट पहला स्टेट्मेंट किया रहा है यह कहता है यह समय कॉर्ड कि 24 मार्च के बाद 24 मार्च 1971 के बाद जो भी बंगलादेशी भारत में आए हैं उन्हें नागता दे दो इतके बेफकूपी यह दो ली काई गया या जो बच्चा भी जानता है ना इतना मंगामा सब्सक्राइब के बाद 25 मार्च 1970 बात के बाद 25 मार्च 1970 बात के बाद असम में आए हुए नागता करता है जी नहीं पहला गलत है दूसरा सही है आईए देखते हैं आपके साथ क्या मतलब है यहां पर कहानी क्या कहा रही है हमारी कहानी यह है वो है तस्वीर असम एकॉर्ड की साइन किसने गीती राजीव गांदी तीन पार्टी समझाता था असम सरकार अलगावादी और कि सरकार की साइन हुआ था 15 अगस्ट 1985 को जी हां दोस्तों वो सही स्टेटमेंट है इसमें क्या लिखाता इसमें यह लिखाता दोस्तों कि ऐसे बागलादेशी ऐसे गुसपैटिये जो 24 अगस्ट 24 मार्च 1971 की मरात्री के बाद आए हैं असम के अंदर उन्हें निकाल फैको उन चेल में डालो बाहर फैको उसको उसके पहले आज चुक इन्हें बना लेंगे उसके बाद में जोँआ इंको निकाल फैकी यहां से पहुंच गई मेरी बात आप तक दोस्तों पहुंच गई है बिल्कुल पहुंच गई होगी दोस्तों मेरे प्लस करस्ट राइम हो रहा है ए विग्यापन अलग से नहीं करता हूँ है अब ग्यापन चुटा से सुन लीजी आपके साथ दो मिट का विग्यापन है दोस्तों यहां पर प्लस करस्प में लाचकों में आपके लिए अनकैडमी का सबस्क्रिप्शन वहां पर आईए जॉइन कर जी हमको और इसके लावर वो मेरा ड़िआ दोस्तों है कारी आपके पास मिलकुल है मेरा डी ना तो मेरे लिए दीज़िए कर स्की ने इसके मील जिखा दो में इसक्रिंगी अपना यहां पर आईए यूज़ कीजा आशेवाद 10 रेफल कोट से और मुझे मेल कीजिए और मेरा मेला आइडिया आपके संस्क्रीम दोस्तों यहाँ पर